नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे Acharya jagendra Mishra चैनल में। अच्छा वक्त आने से पहले मिलते हैं ये सात संकेत। दोस्तों, हिंदू शास्त्रों में समय को बहुत ही शक्तिशाली बताया गया है। वो समय का पहिया ही है जो मनुष्य को खुशी का लाभ, हानि और जीवन मृत्यु से परिचित करवाता है। मित्रों, आपने भी देखा होगा कि समय का चक्र जब परिवर्तित होता है तो राजा को रंक और रंक को राजा बना देता है। और ऐसा माना जाता है कि समय के कारण ही मनुष्य के जीवन में कभी खुशी आती है तो कभी दुख भी उन्हें झेलने पड़ते हैं। लेकिन क्या आपने कभी ये सोचा है कि आपके जीवन में भी शुभ समय आने वाला है, इसका पहले ही पता कैसे किया जा सकता है? अगर नहीं तो चलिए आज की इस वीडियो में हम आपको उन संकेतों के बारे में बताते हैं जिन्हें जानने के लिए आप भी अपने जीवन में होने वाले बदलाव का अंदाज़ा पहले ही लगा सकेंगे, जिसके बारे में भगवान श्री कृष्ण ने स्वयं नारद जी को बताया था। हिंदू ग्रंथों में वर्णित है एक कथा के अनुसार जब एक दिन नारद जी भगवान श्री कृष्ण जी से मिलने आए तो उन्होंने भगवान श्री कृष्ण जी से पूछा कि हे नारायण, कृपया करके ये बताइए कि कोई भी मनुष्य अपने जीवन में आने वाले शुभ समय के बारे में पहले से ही कैसे जान सकता है? तो भगवान श्री कृष्ण ने उत्तर दिया कि हे देवर्षि, मैं स्वयं मनुष्यों को समय परिवर्तित होने से पहले ही कुछ संकेत पशु पक्षियों, छोटे बच्चे और अपने भक्तों के द्वारा पहुंचाता हूं, जिन्हें ज्ञानी मनुष्य तो समझ लेते हैं लेकिन अज्ञानी मनुष्य उन्हें भांप नहीं पाते। हे देवर्षि, उन संकेतों में से सबसे पहला संकेत जो है यह कि मनुष्य की आंखें ब्रह्म मुहूर्त में जब खुलने लगे अक्सर, तो उसे ईश्वर का स्मरण स्वतः ही होने लगता है, या फिर मनुष्य को ऐसा प्रतीत होने लगता है कि उन्हें कोई और किसी दिशा की ओर ले जा रहा है। तब ऐसे में मनुष्य को ये समझ लेना चाहिए कि आने वाला समय उनके भाग्य के द्वार को खोलने वाला है और उन्हें कामयाबी की नई राह मिलने वाली है। ऐसे समय में मैं स्वयं मनुष्यों की सहायता करता हूँ। तो मित्रों, अगर आपकी भी आंखें ब्रह्म मुहूर्त में खुलने लगे और आपने अपने जीवन में ऐसा बदलाव या महसूस किया है तो नीचे कमेंट करके अवश्य बताएं। इसके बाद श्री कृष्ण दूसरे संकेत के बारे में बताते हैं कि नारद जी से, से कहते हैं कि हे ब्रह्मपुत्र देवर्षि नारद, जो कोई मनुष्य प्रसन्न रहने लगे अगर सुबह सुबह, या फिर उसके चेहरे पर हर वक्त मुस्कान दिखाई दे, अर्थात वो मुस्कान से भरा हुआ रहता हो, और ऐसा मनुष्य जब अपने आप के क्रोध पर विजय प्राप्त कर ले तो उसे समझ लेना चाहिए कि उसके जीवन में अब खुशियाँ खुशियों की बारिश होने वाली है। ऐसा मनुष्य जब किसी चीज़ के बारे में सोचता है तो उसे उम्मीद से ज़्यादा मिलता है। मित्रों, आपने भी सुना होगा कि प्रसन्नचित्त मनुष्य को मन में ईश्वर स्वयं वास करते हैं और ऐसे में जब मनुष्य का मन प्रसन्न रहने लगे तो उसे समझ लेना चाहिए कि उसके जीवन में अच्छे समय का आगमन होने वाला है। इसके आगे भगवान श्री कृष्ण तीसरे संकेत के बारे में बताते हैं कि जब किसी मनुष्य के द्वार पर गौ अर्थात गाय बार बार खाने को आए या फिर बार बार बंदर आपके घर की चीज़ें उठा लेकर जाएं या फिर आपके प्रांगण में बिल्ली बच्चों को जन्म दे या पक्षी आपके घर में अपना बसेरा बनाए और चहकने लगे तो मनुष्य को समझ लेना चाहिए कि आने वाला समय उसको पहले से ही ज़्यादा शक्तिशाली बनाने वाला है और अपने जीवन में नई नई ऊंचाइयों को छूने वाला है। मित्रों, चौथे संकेत के बारे में बताते हैं। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि जब किसी मनुष्य के घर पर छोटे बच्चे बिना बुलाए बार बार आकर खेलने लगे या फिर उन्हें देखकर बार बार मुस्कुराएं तो ऐसे उस में उस मनुष्य को समझ लेना चाहिए कि उनका आने वाला समय खुशियों से भरा होने वाला है और नए रिश्ते उनसे जुड़ने वाले हैं। मित्रों, आपने भी बड़े बुजुर्गों को ये कहते हुए सुना होगा कि छोटे बच्चे ईश्वर का रूप होते हैं और वह हमेशा आपके लिए शुभ ही होते हैं। इसके बारे में आप क्या सोचते हैं, नीचे कमेंट में लिखें। पांचवें संकेत के बारे में भगवान श्री कृष्ण बताते हैं कि सुबह सुबह अगर कोई आपका उधार दिया हुआ पैसा देकर जाए, यानी कि अगर दिया हुआ पैसा वापस देकर जाए तो आपके पास यानी कि धन आने वाला है, आपका भाग्य अब संवरने वाला है, आपके जीवन के अनेक प्रकार की कठिनाइयाँ दूर होने वाली है और आपके घर में ईश्वर का वास होने वाला है और आपका समय बहुत ही अच्छा होने वाला है। अगर सुबह सुबह आपको किसी साधु संत के दर्शन में हो जाएं या फिर सुबह सुबह जैसे कि आप अपने चेहरे को देखते हैं और आपका चेहरा खिलखिलाकर उठ यानी हंसने लगे या फिर आपके चेहरे पर चमक आ जाए तो ये भी ईश्वर की कृपा से बहुत ही शुभ माना जाता है। यानी कि कई संकेत होते हैं जो आपको भगवान की कृपा से काफ़ी शुभ माने जाते हैं। अगर सुबह सुबह नेवला यानी कि सुबह सुबह नेवला आपका रास्ता काट जाए तो ईश्वर की कृपा से ये काफ़ी शुभ माना जाता है और माता लक्ष्मी कृपा बरसेगी सदैव आपके घर में भगवान श्री कृष्ण जी की कृपा से यानी कि शुभ होने वाला है और जो भी कार्य करने जाएंगे वो आपके लिए ही बना है। अगर मान लीजिए आप कोई भी काम करने जाते हैं और उस काम से पहले ही अगर आप के साथ यानी कि आपका दाहिना अंग फड़कने लगे तो यह समझ लीजिए कि आपको वह काम बनने लगेगा और हर कार्यों में आपको उपलब्धियां प्राप्त होंगी। अगर आपको सुबह यानी कि ब्रह्म मुहूर्त में आपको रोजाना कई दिन लगातार भगवान श्री कृष्ण और माता लक्ष्मी का दर्शन होने लगे तो आपके जीवन से गरीबी दूर होने वाली है और आपके जीवन में सुख समृद्धि का वास होने वाला है, अनेक प्रकार के लाभ होने वाले हैं। अगर आपके जीवन में माता पिता का साथ मिलने लगे, भाई बहनों का साथ मिलने लगे तो ये भी ईश्वर की एक विशेष कृपा है आपके घर में यानी कि शुभ संकेत माने जाते हैं। अगर आप दूध उबाल रहे हैं और अगर दूध उबालते समय दूध गिरने लगे तो यह समझ लीजिए कि दूध यानी गिर रहा है तो ये भी भगवान श्री कृष्ण जी की कृपा से आपके घर में शुभ संकेत आने का समय है। यानी कि दोस्तों ये कुछ संकेत होते हैं जो आपके घर में यानी कि अच्छा समय आने का संकेत देते हैं।
जैसे कोई सुबह सुबह पैसे देकर जाए तो ये भी काफ़ी अच्छा माना जाता है। गाय आकर अगर आपके घर में कुछ चीज़ें खाने लगे या फिर गाय आकर आपके घर में बार बार आए तो ये काफ़ी शुभ माना जाता है। या फिर आपके घर में नेवला आ जाए, नेवला आने का भी काफ़ी शुभ माना जाता है। या फिर बिल्ली बच्चे दे दे और पक्षियाँ घोंसला बना के रहने लगे तो ये काफ़ी शुभ माना जाता है। दोस्तों, ये कई संकेत हैं जो आपके घर में शुभ और अच्छा आने का संकेत देते हैं। भगवान श्री कृष्ण जी कहते हैं कि ये संकेत शुभता का प्रतीक माने जाते हैं, रंग को भी राजा बना देते हैं। तो दोस्तों, कमेंट में ज़रूर लिखेगा इनमें से कौन सा संकेत आपको मिलते हैं और साथ ही वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय माँ लक्ष्मी।